तो दोस्तों मैं Dharmesh आज आपके लिए लेकर आया हूँ narzo 70x और moto G64 के बीच एक कैमरे का कंपैरिजन। सबसे पहले अगर फीचर्स की बात करें तो अल्ट्रा वाइड फोटोज़ और आप ले सकते हो G64 से, जो कि 70x से पॉसिबल नहीं है। पोर्ट्रेट मोड आपको दोनों में देखने को मिलता है। कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स की बात करें तो डुअल व्यू वीडियो, इसके अलावा स्लो मोशन आपको दोनों में देखने को मिलते हैं। दोनों ही devices से आप फुल एचडी तक का वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो, लेकिन moto G64 में आपको 60 FPS का सपोर्ट भी देखने को मिलेगा। इसके अलावा Moto G64 OIS support भी करता है, जो कि 70x में ऐसा कोई सपोर्ट नहीं है। कैमरा परफॉर्मेंस की बात करें तो यहाँ से आप खुद डिसाइड करिए कि आपको इनमें से किस डिवाइस के फोटो ज़्यादा बेहतर नज़र आते हैं। मेरा जो एक्सपीरियंस रहा वो सबसे पहले अगर कलर टोन की बात करें तो G64 में आपको बहुत ज़्यादा ओवर सैचुरेटेड कलर देखने को मिलते हैं, जो कि नेचुरलिटी से बहुत ज़्यादा दूर हो जाते हैं। हालांकि ऐसा नहीं है कि 70x आपको एकदम नेचुरल कलर्स देता है, लेकिन फिर भी G64 से बेहतर यहाँ 70x की परफॉर्मेंस मुझे देखने को मिली। इसके अलावा अगर आप दोपहर में फ़ोटो लेते हो तो डायरेक्ट सनलाइट में आपको G64 में आपको वाइट बैलेंस का इशू देखने को मिलेगा, मतलब अननेसेसरी येलो टोन शो होती है जो कि आपके फोटोज़ को पूरी तरह से बिगाड़ देती है। तो इस कंडीशन में 70x थोड़ा सा बेहतर है। जैसे कि इस फोटो को देखें तो over saturated colours, white balance का इशू और दोनों की वजह से G64 का फोटो एकदम बेकार हो जाता है। रियर कैमरे के पोर्ट्रेट मोड की बात करें तो यहाँ पर स्किन टोन या कलर टोन की बात बाद में करते हैं। सबसे पहले अगर एज डिटेक्शन की बात करें तो बहुत ही बेकार ख़राब एज डिटेक्शन आपको 70x में देखने को मिलेगा और इसका मन है जब चाहे ये एज डिटेक्ट कर सकता है, जब चाहे आपको एकदम प्लेन बैकग्राउंड दे दे। तो पोर्ट्रेट मोड के मामले में तो 70x एकदम बेकार है। नाइट मोड की बात करें तो भाई यहाँ भी G64 70x को बीट करता है। इंडिविजुअली 70x का नाइट मोड काफ़ी कमाल का है, लेकिन अगर G64 से कंपेयर करें तो पहला तो G64 में बैकग्राउंड से आने वाली लाइट का जो एक्सपोजर लेवल है बहुत अच्छे से एडजस्ट होता है और जो लाइट आपके नाइट मोड में है उसे भी G64 बहुत अच्छे से मेंटेन रखता है। फ्रंट कैमरे की बात करें तो कुछ ये परफॉर्मेंस आपको यहाँ देखने को मिलती है। और जैसा कि मैंने वीडियो की शुरुआत में ही आपको बोला था कि आप खुद जज करिए कि आपको इन दोनों डिवाइस में से किस डिवाइस की सेल्फी ज़्यादा पसंद आती है। पर्सनली मेरा जो एक्सपीरियंस रहा वहाँ डिटेलिंग के मामले में G64 बहुत ज़्यादा बेहतर रहा 70x से। इसके अलावा अगर स्किन टोन की बात करें तो 70x में थोड़ी सी white white skin tone show होती है, जबकि G64 में एक हल्की सी रेड टोन शो होती है स्किन टोन के अंदर। तो जज आप खुद करिए कि आपको इनमें से कौन सा फोटो ज़्यादा पसंद है। वीडियो रिकॉर्डिंग की बात करें तो यह है थर्टी एफ पी एस पर रिकॉर्ड किया गया एक फुल एच डी का वीडियो सैंपल। सबसे पहले बात करें अगर स्टेबलाइजेशन की तो यहाँ G64 पूरी तरह से 70x को बीट करता है। काफ़ी स्टेबलाइज्ड वीडियो मिलता है आपको G64 में, क्योंकि वहाँ पर OIS का सपोर्ट भी आपको देखने को मिलेगा, जो कि 70x में नहीं है। इसके बाद अगर कलर टोन की बात करें तो सेम रिजल्ट्स आपको देखने को मिलते हैं जो ऑटो मोड पर आप देख चुके हो। काफ़ी ज़्यादा ओवर सैचुरेटेड कलर, जैसे कि अगर इस रेड कलर को देखें तो बहुत ज़्यादा ओवर सैचुरेटेड हो जाता है। इसके अलावा डिटेलिंग की बात करें तो उस कंडीशन में दोनों ही devices यहाँ काफ़ी कमाल का परफॉर्म करते हैं।
ऑटो फोकस की स्पीड भी दोनों ही devices की काफ़ी कमाल की लगी, लेकिन वाइट बैलेंस का इशू यहाँ भी पीछा नहीं छोड़ता और आपके वीडियोस को पूरी तरह से बिगाड़ के रख देता है G64 में अगर आप डायरेक्ट सनलाइट में वीडियोस रिकॉर्ड करते हो तो। इस कंडीशन में मुझे 70x थोड़ा सा बेहतर लगा। इसके अलावा अगर डायनेमिक रेंज की बात करें तो भाई वो दोनों की बहुत कमाल की है। चैलेंजिंग लाइटिंग कंडीशन में भी आप देख सकते हो एकदम शैडो फ्री वीडियो रिकॉर्ड हुआ है दोनों ही devices. तो यही था इन दोनों ही devices के बीच एक कैमरे का कंपैरिजन। फिर मिलेंगे ऐसे किसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय, आपका दिन शुभ हो।